नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर चाचा और भतीजे के बीच में सह और मात का खेल अब भी खूब देखने को मिल रहा है। बीते 28 नवंबर को जिस तरीके से शक्ति प्रदर्शन करके दोनों ही खेमों ने ताकत आजमाइश की कोशिश की और अपने गठबंधन के बड़े भाई BJP को अपना समर्थन और जनाधार दिखाने की कोशिश की, उसमें कहीं ना कहीं Chirag पासवान चाचा पशुपति कुमार पारस पर भारी पड़ गए, चाहे बात भीड़ की हो या फिर सेंधमारी की, क्योंकि उस दिन पारस गुट की एक सांसद वैशाली से 2019 में चुनाव जीतकर संसद पहुंची Veena Devi ने एक बार फिर पारस गुट को छोड़ दिया है और अब Chirag पासवान के पास वापस लौट आई हैं। उन्होंने दावा किया है कि आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव में भी वो वैशाली से ही चुनाव लड़ेंगी। जाहिर है अगर Chirag पासवान के पास वो वापस लौटी हैं तो इसी समझौते के तहत लौटी होंगी कि उन्हें दोबारा से Chirag पासवान वैशाली की सीट सौंप देंगे और उन्हीं को कैंडिडेट बनाएंगे। लेकिन इस बीच सबसे बड़े सवाल भी खड़े होने लगे हैं, क्योंकि जब Chirag पासवान को अपने सांसदों की सबसे ज्यादा जरूरत थी, जब 2021 में पार्टी में बड़ी टूट हुई तो कोई भी सांसद उनके साथ खड़ा नहीं रहा, सबने उनका साथ छोड़ दिया और पशुपति कुमार पारस के साथ चले गए। कहा तो ये भी जाता है कि पार्टी को तोड़ने के लिए जो चक्रव्यूह की रचना की गई वो भी Veena Devi के आवास पर ही की गई। दिल्ली में बैठकर सारा खेल रचा गया और इसमें नीतीश कुमार की भी संलिप्तता की बात कही जाती है, क्योंकि वैसे भी Veena Devi के जो पति हैं दिनेश सिंह, वो जेडीयू से एमएलसी हैं। तो जाहिर है कि जिस तरीके का उस दौरान घटनाक्रम देखने को मिला था और उस दौरान जब Chirag पासवान को अपने करीबियों की, अपने पार्टी प्रतिनिधियों की और अपने सांसदों की जरूरत थी, तब तो कोई नजर नहीं आया। लेकिन अब 24 का चुनाव नजदीक है और उस दौरान जब ये अब देखने को मिल रहा है कि दो लोजपा के गुटों में Chirag पासवान का पलड़ा धीरे-धीरे अब भारी होता एनडीए में नजर आ रहा है, तो पारस गुट के सांसद वापस से अपने पुराने राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag पासवान के तरफ लौटना शुरू कर चुके हैं। Veena Devi की वापसी हुई है। खगड़िया के सांसद महबूब अली कैसर के नाम की भी चर्चा छिड़ी हुई है, वो भी अक्सर Chirag पासवान से मुलाकात करते हैं, तो जाहिर है उनको लेकर भी कई तरह की खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। हालांकि हाजीपुर में जो स्थापना दिवस पशुपति पारस ने मनाया, उस दौरान महबूब अली कैसर उनके साथ थे, लेकिन आगे भी रहेंगे, इसको लेकर अब भी संशय है। लेकिन सबसे ज्यादा सवाल Veena Devi को लेकर उठ रहा है, क्योंकि Chirag पासवान को पहले इन्होंने 2021 में धोखा दिया, पार्टी टूटी तो साथ छोड़ा, लेकिन अब इन्होंने पशुपति कुमार पारस को गच्चा दे दिया है। तो क्या Veena Devi भरोसे के लायक हैं? क्या Veena Devi पर भरोसा किया जा सकता है? क्योंकि जब से लोजपा की स्थापना हुई है, आप अक्सर देखते रहिए, कभी ना कभी लोजपा के साथियों ने अपने पार्टी के नेता को धोखा ही दिया है। चाहे 2005 के विधानसभा चुनाव के परिणामों के बाद उनकी पार्टी में जो टूट हुई, नीतीश कुमार ने जो सेंधमारी की, वो आप उठाकर देख लीजिए, या फिर 2020 का विधानसभा चुनाव हुआ जिसमें राजकुमार सिंह मटिहानी से विधायक बने, उन्होंने साथ छोड़ दिया, वो वापस से जेडीयू में चले गए। तो उसके बाद 2021 में तमाम सांसदों ने Chirag पासवान को गच्चा दे दिया और पशुपति कुमार पारस के साथ चले गए। तो लोजपा के अंदर इस तरीके के वर्चस्व की लड़ाई और कभी इधर कभी उधर वाली जो कहानी है वो अक्सर देखने को मिलती ही रहती है। लेकिन रामविलास पासवान जब थे तो फिर भी उनकी पकड़ पार्टी पर मजबूत थी, लेकिन अब तो 2021 में Chirag पासवान के चाचा ने ही जब इतना बड़ा धोखा उनके साथ कर दिया, पार्टी में सेंधमारी कर ली, एक अलग गुट बना लिया, तो जाहिर है कि उसके बाद पार्टी पर वर्चस्व की लड़ाई धीरे-धीरे देखने को मिल रही थी। हर कोई यही सोच रहा था कि BJP असली लोजपा किसको मानेगी। 2019 में जो 6 सीटें लोजपा को दी गई, आगामी 24 के चुनाव में किसको वो सीटें वापस से मिलेंगी या फिर बराबरी का सौदा होगा। लेकिन ऐसा अब प्रतीत होता है जिस तरीके से प्रधानमंत्री अपने भाषणों में Chirag पासवान और उनके पिता का जिक्र करते हैं, कहीं भी पशुपति पारस दिखाई नहीं देता है, तो माना जा रहा है कि Chirag पासवान को BJP ने अब लोजपा का नेता मान लिया है और आगामी चुनावों में चाचा की तुलना में Chirag पासवान को सीटें ज्यादा भी मिलेंगी। और इसी वजह से तमाम जो पारस गुट के अब सांसद है धीरे-धीरे Chirag पासवान की तरफ लौटना शुरू कर चुके हैं। लेकिन जिन सांसदों ने Chirag पासवान का साथ 2021 में मुसीबत की घड़ी में छोड़ दिया, उनकी पार्टी को ही तोड़ लिया गया और उन्होंने तोड़ने वालों का साथ दिया, क्या उन नेताओं को दोबारा से टिकट देकर Chirag पासवान उन पर फिर से भरोसा कर पाएंगे? जिस तरीके से Veena Devi ने 24 में चुनाव लड़ने का ऐलान वैशाली से ही किया है, क्या सचमुच Chirag पासवान के साथ उनकी डील हो गई है और Chirag पासवान ने क्या उनको आश्वासन दे दिया है कि वैशाली एनडीए में उनके खाते में आ रही है और हम आपको ही उम्मीदवार बनाएंगे? क्या Chirag पासवान किसी नए विकल्प की तलाश में नहीं है? क्या कोई नया चेहरा देखने को नहीं मिलेगा। वैशाली की अगर बात करें तो भले ही Chirag पासवान के भरोसे Veena Devi बैठी हों, लेकिन जिस तरीके से वैशाली के अंदर BJP ने अपनी सक्रियता बढ़ाई है, अपने नेताओं का दौरा करवाया है, चाहे बात अमित शाह की करिए या फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की करिए, ऐसी भी चर्चा है कि वैशाली की सीट पर BJP इस बार खुद मैदान में उतरना चाहती है। तो क्या ऐसे में Veena Devi के लिए जगह वैशाली में बनेगा? पूर्व मंत्री, कांटी के पूर्व विधायक अजीत कुमार की चर्चा सबसे ज्यादा है। इसके अलावा पूर्व मंत्री सुरेश शर्मा की भी चर्चा है, विनीता विजय को लेकर भी चर्चा है, और भी कई नेता हैं जिनके नाम की चर्चा चल रही है। रामा किशोर सिंह 2014 में लोजपा के ही टिकट पर वैशाली से सांसद बने थे। उनकी पत्नी भले ही आरजेडी की विधायक हैं, लेकिन वो भी इस बार लोकसभा चुनाव में ताल ठोकने के लिए मैदान में उतर रहे हैं। चार दिसंबर को तो वो बड़ी रैली भी करने वाले हैं, अपनी ताकत दिखाने वाले हैं। किस पार्टी से, किस गठबंधन से लड़ने को इच्छुक ही, खुलकर उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन जाहिर है उन वो भी अपनी ताकत को दिखाकर मैदान में उतरने की कोशिश में लगे हुए हैं। तो ऐसे में एनडीए के खेमे से कौन वैशाली में अगला उम्मीदवार होगा, कहना जरूर थोड़ा कठिन है, लेकिन एक सवाल Chirag पासवान के समर्थक और उनके कार्यकर्ताओं के मन में भी है कि क्या जिस नेता ने, जिस सांसद ने 2021 में पार्टी टूटने के समय उनको धोखा दिया, पार्टी को धोखा दिया, वो वापस लौट आई हैं, तो क्या उन पर भरोसा किया जा सकता है? क्या आगे भी अगर वो जीत गई तो पार्टी के साथ बनी रहेंगी? इस इस पर Chirag पासवान क्या सोचते हैं? और ये जो सवाल है ये बहुत से लोगों के मन में घूम रहा है। और Chirag पासवान जिस तरीके से पहले राजनीति करते थे और अब राजनीति करते हैं, दोनों में बहुत अंतर देखने को मिलता है। तो ऐसे में भरोसों की राजनीति जो है वो Chirag पासवान किस पर करेंगे, ये बड़ा सवाल है। और जो खगड़िया के सांसद है, अगर वो छोड़कर आते हैं तो क्या वो भी इसी आश्वासन पर आएंगे? जाहिर है जो सिटिंग सांसद हैं वो सीट तो छोड़ना नहीं चाहेंगे, और वो जब तक कंफर्म ना हो कि उनको टिकट ये पार्टी देगी तब तक वो उनके साथ आए, ये कहना थोड़ा जल्दीबाजी है, मुश्किल है। लेकिन Veena Devi के भरोसे पर सवाल तो उठते हैं। पहले भतीजे Chirag को धोखा दिया और अब पारस का भी साथ छोड़ दिया है, वापस Chirag पासवान के साथ आ गई हैं। देखना होगा कि वैशाली की सीट को लेकर एनडीए में क्या समझौता होता है, किसके खाते में जाता है और कौन उम्मीदवार बनता है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।